कि यहां पर हमने इसमें सेट कर दिया इसमें बड़ सरल सा काम है यह मसीन को पकड़ा और यह अपने आप ही यह चिप्स बिल्कुल पतली पतली चिप्स बड़ी सरलता से निकलते जाएगी पतली पतली चिप्स यह आलू chips machine है, साल भर के लिए, आलू chips संग्रण के लिए, या ताजी chips के लिए, या आपको सलाद काटना हो, मतलब गाजर का सलाद, मूली का सलाद, ककड़ी का सलाद, और कहीं तरीके की कुकुमबर का सलाद, कहीं तरीके सलाद काटना हो, उसके भी काम में आते हैं, और साल plants machinery and motivational से जुणने के लिए 2PM अर्थात pets, plants, machinery and motivational से जुणने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें नमस्कार सातियों सातियों व्यापार शुरू करना चाहते हैं कम बजट में व्यापार करना है बहुत कम बजट में आपको व्यापार शुरू करना है यह चोटी से मशीन खरी सकते हैं यह है अलू चिप्स मेकिंग मशीन अलू चिप्स के साथ साथ यह गाजर की चिप्स बना देती है सलाद बना देती है अर्थात बहुत सारे काम कर सकती है यह घर के लिए भी आप खरी सकते है और यह ब्यापार शुरू करना चाहते है चोटा मोटा तो उसके लिए भी यह मशीन आप खरी सकते है और अपना अच्छा कासा ब्यापार शुरू कर सकते है आप देख सकते हैं वीडियो में कि किस प्रकार से यह मशीन काम करी और कैसे चिप्स बनाई जा रही है सलाद बनाई जा सकती तर्माम प्रकार के काम किये जा सकते है अर्थाद आप हजार से पंदरा सो रुपे आसाने के पर डे इस मशीन से छोटे से मशीन से कमा सकते है अगर यह मशीन खरिदना चाहते है इस मशीन को आपके खरिदने की और आगे बढ़ने क्योंकि चिप्स बनाने का व्यापार हर जगा है हम सब को अच्छे से मालूम है कि किराना की हर दुकान पर चिप्स खुब बिखती है और बच्चे खुब आते हैं तो ऐसे में यह व्याप पार शुरू कर रहे हो तो निश्चिते चक्की आपकी जरू चलेगी दुकार तो आईए मेज आपको लेकर चलता हूँ चक्की हाउस जो कि इंदोर और अहम्दाबाद में इनकी आउकलेट है शोरू में इनकी फेक्ट्री है यह खुद मेनुफेक्च अशरी होगी आप शुकर करते हैं वीडियो और जानते हैं कि मसिइन के माता बेहनों को जो कि हम लोग साल भर केले संग्रान करते हैं या या ताजीबी चिप्स बनाते हैं तो ये एक चिप्स मसीन है, जो किसनी होती है, जो हाथ से घिसकर मता बहने बनाती है, उसमें हाथ छिल जाता है, लेकिन ये ऐसी मसीन है, जिसमें सेफली 10-15 साल से बड़ा बच्चा भी बनाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसमें आलू के चिप्स बना सकते हैं, संग् देमो दे रहा हूं, इस मसीन का मेंटनेस की बात कर रहे हैं, कोई मेंटनेस नहीं, ये सॉप्ट चीजें काड़ते हैं, इसलिए इसमें ब्लेड होता है, ये साधा सा और ये हाथ से घुमानेक से बड़ा सरल सा, इसका डेमो एक वीडियो में दिखा रहा हूं, इसकी उम्र क से सो कदम, यहां पहले आजंता एलोरा टाकीस थी, अब एलोरा प्लाजा बन गया है, इसमें दूसरी मंजील पे 5-6-7, चक्की हाउस के नाम से, आपको पहले भी मैंने अपने वीडियो से में बताया हूआ है, और नीचे मैंने स्क्रीन पे फोन नंबर भी चल रहा है, वहा सिन को पकड़ा, और यह अपने आप ही, यह चिप्स बिल्कुल, पतली-पतली चिप्स, बड़ी सरलता से निकलती जाएगी, पतली-पतली चिप्स, पतली-पतली चिप्स निकलती जाएगी, किसी तरीके का कोई एक्सिडेंट होने का नि, 10-15 साल का बच्चा भी चिप्स जब पास में आजाएगी, तो थोड़ा सा दबा दीजी आप, जा चिप्स कहला, और क्या कर चीज़ काट सकते हैं, आप कट्डी का सलाद काट सकते हो, गाज का सलाद काट सकते हो, मूली का सलाद काट सकते हैं, यह सब चिज़े इसमें कर जाएगी, यह कितनी फूर्ती से निकल गई देखें आप यह चिपस पतली पतली निकल गई मैं एक एक और डेमो देता हूं आपको यह पतली पतली चिप्स पतली पतली चिप्स फटा फट निकलेगी और आपको किसी तरीके से कोई एक्सिटेंट नी कोई हाथ कटने का जंजटनी कोई समय लगने का जंजटनी ज्यादा मेहनत नहीं है अराम से स्टूल पर बैठके ऐसे आप निकाल सकते हैं यह तो आपकी मेहनत के उपर आये अराम से 5 किलो 10 किलो निकाल सकते हैं मेहनत करने वाले पर निर्भर है क्योंकि हाथ से जितना गुमाऊ गए उतना निकलेगा इसका यह आलू चीप्स मसीन है साल भर के लिए आलू चीप्स संग्रण के लिए या ताजी चीप्स के लिए या आपको सलाथ काटना मतलब गाजर का सलाथ मूली का सलाथ ककड़ी का सलाथ अन्य कहीं तरीके की कुकुम्बर का सलाथ, कहीं तरीके सलाथ काटना उसके भी काम में आते हैं और साल भर काम में आना है अगर आपको ये आलू चीफ सबसिन मंगाना है तो आपको स्क्रीन पर जो नंबर दिये उन पर संपर करें